हलो एब्रूआन वल्कम बैक तो माई चैनल एन आसके वीडियो में हम रिव्यू करेंगे कागज की फिलिम के बारे में जी हाद तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं आप कहीं भी किसी भी सरकारी काम के लिए जाए तो इसके लिए कागज की जरूरत होती है इन कागजों के ब यही एक सरकारी कागज की एहमियत बताती हुए सची घटना पर आधरित फिलिम है कागज फिलिम लाल बिहारी मृतक नाम के व्यक्ति के जीवन पर आधरित है जिन्होंने 18 साल के लंबे शंगर्स के बाद खुद को जीवत साबित किया फिलिम की बरी एक फेमास टाइलेक के बारे में बात करें तो वहां गाव की एक सरपंस बोलते हैं इस देश में रायजपाल से भी बरा लेखपाल होता है और इसके लेखों को कोई भी नहीं मिठा सकता यह आज भी हमारी ब्यबस्था की सच्छाई है देश भर की गाव देहातों में आज भी भरतलाल जैसे जिन् दसाबित नहीं कर पाते हैं और कागजों में मरने के बाद पास्तप में मर जाते हैं फिल्म की बीचो बीच जैसे फिल्म आगे बढ़ती जाती है तो आपको भरतलाल की पीरा और जित को गहराई से समझने को मिलता है और फिल्म में शंगर्शक के जज़बे का पोजिटिव संदेज भी आपको दे जाते हैं हाला कि फिलिम कभी-कभी बहुत धीमी लगते हैं लेकिन भरतलाल के नई-नई अतकंडे एक बार फिर कहानी में आपका इंटरेस्ट जगा देती हैं फिलिम को शायद थोरा छोटा किया जा सकता था और फिलिम की एक्टिंग की बात करें तो इस समय प्रंकस्टिपाठी को बॉल्यूट का नगीना कहना बिल्कुल सही रहेगा वो हर किरदार में इतना भीतर तक उतर जाते हैं कि बिल्कुल उसी की जैसे देखने लगती है प्रंकस्टिपाठी अपने भरतलाल का किरदार उनके जैसा कुछ गिने चुने एक्टर ही निभा सकते है भरतलाल की पतनी रुकमिनी की किरदार में एम मोनल गजजर को बकिल साधुराम के किरदार में शनीत कोशिक जज़न्जे है फिलिम में मीता बसिष्टन नेहा चोहान अमर उपईधाय और ब्रिजेंद काला के किरदार बहुत छोटे है सभी ने अपने किरदारों को बखोवी से निभाया है अगर आप पंकस त्रिपाठी जी के फैन है तो इस फिलिम को जरूर देखिए